नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं ग्रैंड Dharma Sanmarg. सोमवती अमावस्या के दिन कुछ खास उपाय किए जाते हैं और माना जाता है कि इन उपायों को करने से धन वर्षा होती है। तो सोमवती अमावस्या इस बार का बहुत ही खास है और ये अमावस्या सनातन धर्म में विशेष महत्व भी रखता है। माना जाता है कि सोमवती अमावस्या के दिन अगर पवित्र नदी सरोवर में नहाया जाए तो आपके जीवन के सभी दुख तकलीफ समाप्त हो जाते हैं और अगर इस दिन कुछ उपाय किए जाएं तो आपके जीवन में आ रही तमाम परेशानियों का अंत हो जाता है। क्योंकि मार्गशीर्ष महीना भगवान श्री हरि का सबसे प्रिय महीना है, जिसे हम अगहन का महीना कहते हैं, और इस सोमवती अमावस्या के दिन खास प्रयोग आपके भाग्य को बढ़ाता है। माना जाता है कि सोमवती अमावस्या के दिन अगर आपके जीवन में तमाम प्रयास के बाद भी आप बहुत परेशान हैं, आप तरक्की नहीं कर पा रहे हैं, तब मौन रहकर आपको स्नान करना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार सोमवती अमावस्या के दिन अगर मौन रहकर स्नान करें तो हजार गौदान का फल मिलता है। और इस दिन पीपल और भगवान श्री हरि दोनों की ही आराधना होती है, साथ ही शिव जी की तो होती ही है। ऐसा भी मान्यता है कि सोमवती अमावस्या के दिन सरसों के तेल का एक छोटा सा प्रयोग आपके भाग्य को बदल देता है। लेकिन अगर आप पीपल के वृक्ष में 108 बार परिक्रमा करते हैं कच्चा सूत हाथ में लेकर, यानी वृक्ष में आपको लपेटते जाना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करना है। अगर ऐसा करके प्रार्थना करें तो जीवन में आ रही तमाम ज्ञात अज्ञात समस्याएं समाप्त हो जाती है और आपका जीवन एक बार फिर से सरल हो जाता है। तो इस दिन चूँकि सोमवार का दिन है तो शिवलिंग की भी पूजा होगी, शिव जी की पूजा होगी। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें, बहुत सारे लोग शिवलिंग पर सरसों का तेल अर्पित करते हैं, पर आप ऐसा ना करें क्योंकि ये एक तरह से तांत्रिक क्रिया है और आधे अधूरे ज्ञान से अगर आप ऐसा करते हैं तो हो सकता है आपसे कोई चूक हो जाए और आप परेशानी में पड़ जाएं। इसलिए इन चीज़ों से बचिए, सिंपल तरीके से पूजे पूजा कीजिएगा। तो आज हम बात कर रहे हैं तेल का। आखिर इस सोमवती अमावस्या के दिन तेल का छोटा सा प्रयोग कैसे आपके भाग्य को बदल सकता है। देखिए, सरसों का तेल लगभग हर पूजा पाठ में यूज होता है। जब शाम के समय दिया बाती करते हैं तो सरसों का तेल का विशेष महत्व बढ़ जाता है और सोमवती अमावस्या के दिन सरसों के तेल के विशेष उपाय लोग करते ही हैं ताकि जीवन में अगर कहीं कोई परेशानी है तो उससे आसानी से निकल आए।
देखिए, सरसों का तेल जो है, एक बात हमेशा ही याद रखिए, शनिवार के दिन भूल कर भी मत खरीदिएगा। सरसों का तेल ही नहीं, कोई भी तेल नहीं खरीदना चाहिए शनिवार के दिन। और शनिवार के दिन सरसों के तेल में बना हुआ भोजन बहुत अच्छा होता है खाना। इसको खाने से आ, सरसों का तेल का भोजन आपका ऊपर जो शनिदेव की कृपा है वो और ज़्यादा मजबूत हो जाती है, बनती है। और रविवार के दिन संभव हो तो सरसों का तेल नहीं खाएं, आप रिफाइंड तेल, प्लेन सादा जो तेल होता है उसको खा सकते हैं। तो ऐसा करने से क्या होता है, आपका सूर्य मजबूत होता है, बेहतर होता है। क्योंकि जो सरसों का तेल है वो शनिदेव से संबंध रखता है और इस सूर्य और शनि दोनों पिता पुत्र तो हैं, पर दोनों में बनती नहीं है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि सूर्य भी मजबूत हो तो रविवार के दिन कोशिश करें सरसों का तेल नहीं खाने। तो आज हम इन टॉपिकों में नहीं पढ़ेंगे, आज हम खास बातें करेंगे। ये छोटी सी चीज़ें आपकी जानकारी के लिए थी, वैसे आपकी इच्छा पर है। तो देखिए, सरसों का तेल आपका स्वास्थ्य भी अच्छा करता है और भाग्य को बदलने की ताकत रखता है। अगर छोटा सा प्रयोग भी आप नियमित रूप से सरसों का तेल का करते हैं, सोमवती अमावस्या के दिन करते हैं, तो आपका भाग्य बदल सकता है। क्या करेंगे? देखिए, थोड़ा सा तेल आपके कुंडली के समस्त दोषों को दूर कर सकता है। सोमवती अमावस्या के दिन आप किसी भी शिव मंदिर में जाइए और शाम के समय सरसों के तेल का दिया जलाकर आइए और उसमें दो लौंग या दो काली मिर्च जरूर डालिएगा। माना जाता है समस्त ग्रह अच्छा फल देने लगते हैं और आपका भाग्य भी सुधरता है। और इसके साथ ही इस दिन सरसों का तेल का उपाय बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आप शनिवार के दिन या सोमवती अमावस्या के दिन ही नहीं बल्कि आप अगर सरसों के तेल में बनी हुई सब्जी खाते हैं तो फिर इससे आपके कुंडली का मंगल भी बेहतर होता है, शनि भी बेहतर होता है। और शरीर में अगर तेल की मालिश करते हैं तो इससे आपका भाग्य मजबूत होता है, आपका स्किन मजबूत होता है, स्किन संबंधी परेशानी दूर हो जाती है। ये उप, सिंपल चीज़ें हैं, ये तो आपको पता ही है। लेकिन अगर आपको लगे आप जॉब करते हैं, आप व्यवसायी हैं, आपके साथ जो लोग काम करते हैं उनका सहयोग नहीं मिल पा रहा, अगर आपको लगे कि लोग आपको सपोर्ट नहीं करते, तब सरसों के तेल जो हैं उनसे बनी हुई सब्जी, खास करके बैंगन की सब्जी पूरी आप अगर सोमवती अमावस्या के दिन बनाकर गरीब निर्धनों में खिलाते हैं, बांटते हैं, तो आपका व्यापार भी अच्छा चलता है, जॉब में जो उलझने हैं वो भी समाप्त हो जाती हैं और दिक्कतें दूर होने लगती है। बहुत छोटा लेकिन सिंपल प्रयोग है, याद रखिए। बैंगन की सब्जी, जिससे कि राहु की भी परेशानी दूर होती है और सरसों का तेल में बना इसलिए शनिदेव भी प्रसन्न। तो यहाँ पर आपका नौकरी और व्यापार दोनों ही जगह आपकी तरक्की होती है।
अगर आपको लगे कि आपके जीवन में धन ही नहीं है, धन नहीं है, अब गुरु है ना, देव गुरु, अब इनसे आपके जीवन के सब कुछ आपको मिलते हैं। और इस shomvati_amawasya के दिन एक छोटा सा प्रयोग आपके गुरु को भी बेहतर कर सकता है। देखिए, सबसे पहली बात तो बृहस्पतिवार को अगर आप बृहस्पति को शुभ करना चाहते हैं तो इस shomvati_amawasya के दिन आप एक छोटा सा प्रयोग करें। क्या करेंगे? शाम के समय आप एक स्टील की कटोरी में थोड़ा सा सरसों का तेल ले लें, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच आधा चम्मच ले लें। अब इसको अपने सर से उल्टा वार लें, किसी भी हाथ में रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो अपने घर के भी सदस्यों के सर से उल्टा वार लें और घर से इस बीच आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय या फिर नमः शिवाय का जप करें। अपने इष्ट का जप कीजिएगा मंत्र का ना, तो इसके विशेष फायदे होते हैं। और फिर इस तेल को शनिदेव की जो दशा अंतर्दशा है, जो ढैया साढ़े साती है, वो भी अच्छा फल देने लगता है। इस तेल को अपने भगवान का नाम लेते हुए आप उसे घर से बाहर फेंक दें। ऐसा करने से बीमारियों का नाश होता है। आपके जो ग्रह पीड़ाएं दे रहे हैं वो आपको पीड़ाएं देना समाप्त कर देते हैं, आप पर कृपा बरसाते हैं। सरसों का तेल वैसे तो शरीर में भी लगाना चाहिए और अगर आप शनिदेव के मंदिर में shomvati_amawasya के दिन शनिशिला पर अगर जाकर तेल चढ़ा दें तो इससे भी शनिदेव की कृपा मिलने लगती है। अगर पास में शनिदेव का मंदिर ना हो तो अपने सर से उल्टा वार कर थोड़ा सा सरसों का तेल आप किसी भी, अ, निर्धन को दे सकते हैं या किसी पीपल के नीचे रख दें, किसी मंदिर में रख दें। ऐसा करने से आपके जीवन की परेशानी दूर होती है। इस दिन पीपल के नीचे सरसों के तेल का दिया जरूर जलाइए। शनिदेव के जो कष्ट हैं वो।